छत्तीसगढ़ की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूं लीना। आइए देखते हैं आज की सुर्खियां। भाजपा प्रभारी पुरंदेश्वरी ने सरकार पर लगाया भ्रष्टाचार का आरोप, तो मुख्यमंत्री बोले लगता है निकाय चुनाव के सदमे से उबर गई भाजपा। राज्यपाल बोली विश्व में कहीं से भी लिए जा सकते हैं कुलपति। सीएम ने कहा स्थानीय प्रतिभा की अनदेखी क्यों, राजनीति ना करे राज्यपाल। और नक्सल फंडिंग मामले में ईडी ने लिया कड़ा एक्शन, राजनांदगांव में 30 लाख की प्रॉपर्टी को किया कुर्क। अब देखते हैं खबर विस्तार से। भाजपा की प्रदेश प्रभारी डी पुरंदेश्वरी तीन दिन के दौरे पर बस्तर पहुंच गई हैं। यहां उन्होंने राज्य सरकार पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि तीन साल में ही सरकार से लोग उब गए हैं। इधर रायपुर में मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने कहा अच्छा है कि भाजपा नगरीय निकाय चुनाव में हार के सदमे से निकल गई।
दंतेवाड़ा में मीडिया से चर्चा में भाजपा प्रभारी डी पुरंदेश्वरी ने कहा कि पिछले तीन साल में ही यहां की जनता राज्य सरकार से तंग आ गई है। विकास तो कहीं दिखता ही नहीं है। इधर लखनऊ रवाना होने से पहले प्रेस से चर्चा में मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने कहा, नगरीय निकाय चुनाव के बाद जो ये लोग सदमे में थे उससे उबर गए हैं लगता है। मुख्यमंत्री ने बस्तर की बैठक में भाजपा के प्रदेश नेतृत्व और पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह को नहीं बुलाए जाने पर भी तंज कसा। उन्होंने कहा, यह स्पष्ट है कि भाजपा को अब पुराने नेताओं पर भरोसा नहीं रह गया है, वह नया नेतृत्व तलाश रही है।
छत्तीसगढ़ के इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में स्थानीय कुलपति की मांग को लेकर छात्र और शिक्षक विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इस मुद्दे को लेकर राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने अलग-अलग बयान जारी किया है।
कृषि विश्वविद्यालय में कुलपति के मामले में चुप्पी तोड़ते हुए छत्तीसगढ़ की राज्यपाल ने खुद इस पूरे मुद्दे को लेकर अहम बात कही है। उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि छत्तीसगढ़ के चौदह विश्वविद्यालयों में अधिकांश में एक ही समाज के कुलपति हैं। ये कहां तक उचित है?
लेकिन इतना बड़ा प्रदेश में भौगोलिक दृष्टि से 32% ट्राइबल है, 14% एससी का है, बाकी पिछड़ा वर्ग के भी लोग हैं। तो क्या आप चाहते हैं कि एक ही समाज के लोग केवल कुलपति बने और अन्य समाज के लोग नहीं?
रायपुर एयरपोर्ट पर इसी मुद्दे पर बात करते हुए मीडिया से छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने कहा कि यदि स्थानीय लोगों में प्रतिभा है, मांग कर रहे हैं तो इसे अनदेखा क्यों कर रहे हैं? हम अपनी मांग नहीं रख सकते। राज्यपाल राजनीति करना बंद करें। राज्यपाल राजनीति करना बंद करें। इस तरह की राजनीति करना छत्तीसगढ़ के हित में नहीं है।
लोगों के यदि मांग कर रहे हैं और यहाँ प्रतिभा है तो उसे अनदेखा क्यों किया जाना चाहिए? अभी जितनी नियुक्ति हुई अभी हाल फिलहाल में, वो तो छत्तीसगढ़ के नहीं थे, अपनी मांग नहीं रख सकते क्या? राज्यपाल हमारे हैं, हमारे संवैधानिक प्रमुख हैं, उनके पास वो तो वैसे किसी से मिलने चली जाती है, इस बात पे फिर उनको तकलीफ क्यों हो रही है? देखिए, किसको क्या करना है वो अलग बात है, वो राजनीति करना बंद करें।
जो राजनीति कर रहे हैं ना, वो बेहद दुर्भाग्यजनक है, छत्तीसगढ़ के हित में नहीं है।
प्रवर्तन निदेशालय ने नक्सल फंडिंग के मामले में कार्रवाई की है। रायपुर के जोनल ऑफिस की तरफ से उनतीस लाख पचहत्तर हजार रुपए की संपत्ति जब्त करने के आदेश जारी किए गए हैं। ये प्रॉपर्टी नक्सलियों से नोटबंदी के वक्त रकम लेकर राजनांदगांव जिले में खरीदी गई थी।
इस जमीन को खरीदने वाले अश्विनी वर्मा और उसके छोटे भाई तमेश को पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है। ईडी की तरफ से अफसरों ने बताया कि छत्तीसगढ़ पुलिस के एफआईआर के बाद जांच में ईडी भी शामिल हुई। जांच में खुलासा हुआ कि अश्विनी वर्मा ने नक्सलियों से नोटबंदी के वक्त रुपए लिए। यह पैसा विभिन्न व्यक्तियों, स्थानीय किसानों को अनाज की खरीदी के बदले कृषि उत्पादों के बदले दे दिया गया। बाद में खरीदी गई चीजों को बेचकर इस पैसे को एक कृषि भूमि की खरीदी में निवेश किया। बताया जा रहा है कि अश्विनी ने नक्सलियों से मिले पैसों से प्रॉपर्टी, सोने चांदी के जेवरात और गाड़ियां खरीदी हैं। रिमांड में हुई पूछताछ के मुताबिक अश्विनी ने 30 लाख रुपए नक्सलियों को वापस करना कबूला। वहीं लगातार उन्हें दैनिक उपयोग की सामग्री उपलब्ध कराता रहा है। पुलिस ने अश्विनी के प्रॉपर्टी और गाड़ियों का कागजात भी जब्त किया है। अश्विनी ने नक्सलियों के शहरी नेटवर्क के तौर पर भी काम किया।
छत्तीसगढ़ विधानसभा का तेरहवां सत्र सात मार्च से शुरू हो रहा है। सत्र के लिए अब तक विधायकों ने सरकार से जानकारी के लिए 1200 सवाल लगाए हैं। सत्र के दौरान 11 मार्च को बजट पेश होने की संभावना है। विधानसभा के इस सत्र के दौरान कुल तेरह बैठकें होंगी। अब तक कुल 1200 सवाल लगाए जा चुके हैं। इस सत्र के दौरान आधा दर्जन से अधिक विधेयक भी पेश होंगे। इसके अलावा मदनवाड़ा ताड़मेटला न्यायिक जांच आयोग की रिपोर्ट भी विधानसभा में पेश की जा सकती है। कोरबा जिले में छत्तीसगढ़ किसान सभा के नेतृत्व में ग्रामीणों ने Gevra Pendra road rail corridor निर्माण का काम रुकवा दिया। किसानों का आरोप है कि उनकी अधिग्रहित जमीन और पेड़ों का मुआवजा उन्हें अभी तक नहीं मिला है और अपनी जमीन रेल कॉरिडोर में जाने के बाद वे कार्यालयों का चक्कर काट रहे हैं। कोयला ढुलाई को आसान बनाने के लिए Gevra Pendra road rail corridor का निर्माण किया जा रहा है। इसके लिए सैकड़ों गांवों के किसानों की जमीन का अधिग्रहण किया गया है। बिना मुआवजा दिए अधिग्रहित की गई जमीन पर पेड़ों की कटाई की खबर मिलते ही किसान सभा के नेतृत्व में किसानों ने यहां पहुंचकर काम को रुकवा दिया।
पेड़ के समस्या है, जमीन के तो मिल गए है, जम पेड़ के पौधा के नहीं मिले है मोला, चौंतीस पेड़ के।
तो का का करिहा?
अब एला आरोप लगे हो मैं, आरोप लगा हूँ अब जब तक मोर झाड़ के पैसा नहीं मिल तब तक सब ले। ऑफिस में कागज दे हो, ओकर पावती दे रहा मैं, ई डीएम ऑफिस में दो बार दे रहे हो, ओकरो में पावती दे रहा हूँ, कोई सुनाई नहीं करी आज मोर शासन है। ओकर चल के मैं आज ये आरोप लगा हूँ झाड़ सब ला।
छत्तीसगढ़ के कोरबा में तीन लड़के सेल्फी लेने के चक्कर में डैम में ही फंस गए। पिकनिक मनाने के दौरान ये लड़के फोटो खींचने के लिए पानी के अंदर घुस गए। तभी अचानक डैम का जल स्तर बढ़ गया, इससे वो अंदर ही फंसे रह गए। पानी में फंसे लड़कों ने अपनी जान बचाने के लिए डायल 112 को सूचना दी। इसके बाद पुलिस की टीम मौके पर पहुंच गई।
जवानों ने सबसे पहले गाड़ी में रखी एक बड़ी रस्सी डैम में फेंका, जिसको तीनों ने पकड़ लिया। इसके बाद बांगो डैम प्रबंधन से बात कर डैम के गेट को बंद कराया गया, जिससे धीरे धीरे जल स्तर कम हुआ और लड़कों को बाहर निकाला गया। छत्तीसगढ़ के गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में कल देर रात एक तेज रफ्तार कार अनियंत्रित होकर पेड़ से टकरा गई। हादसे में कार में सवार रिटायर्ड शिक्षक दंपत्ति की मौत हो गई, जबकि ड्राइवर गंभीर रूप से घायल हो गया है। बताया गया है कि बलरामपुर के शांति नगर निवासी रिटायर्ड शिक्षक त्रिलोकनाथ शास्त्री अपनी पत्नी चंद्रकांता शास्त्री के साथ एक शादी समारोह में शामिल होकर ऑल्टो कार में बिलासपुर लौट रहे थे। इसी दौरान करियाम के पास उनकी कार अनियंत्रित होकर सड़क किनारे पेड़ से जा टकराई। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और कार के अंदर फंसे लोगों को बाहर निकाला, लेकिन तब तक पति पत्नी की मौत हो चुकी थी। वहीं कार चालक गंभीर रूप से घायल था, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया। और इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बने रहिए db live के साथ। नमस्कार।